Hello, my dear friends, कल हमने first chapter discuss किया था, जो की अपनी medieval history का है और सतीस चंद्रा की जो book है सतीस चंद्रा की जो book है हमने उसका first chapter discuss कर दिया था, second chapter है तो second chapter में हम discuss करेंगे, मैं line by line जाओँगा और आपके competitive exam के लिए बहुत ही beneficial है, एक-एक line आपके preliminary या mains examination के लिए बहुत ही benefits ले, हर तरह के defense exam के लिए भी ये बहुत ही important है, Northern India, age of three empire, 800-1000 AD के बीच में, after the decline of harsha empire, हमने पहले chapter में पढ़ा था कि harsha empire के decline होने के बाद 7th century, a number of large states arose in North India, तो North India में बहुत सारे states जो अरोज हो गई, the Deccan and the South India, unlike the gupta and harsha empire in the North India, जैसे gupta और harsha के empire में ऐसा कुछ नहीं था, बट उसके बाद बहुत सारे अरोज हो गई, none of the other kingdoms in North India were able to bring entire ganga valley under its control, तो अपने control में नहीं नहीं काई, बस gupta और harsha लेके आए थे, the ganga valley with its population and other resources was the basis on which the ganga, gupta rulers and harsha had been able to extend their control, तो harsha और gupta अकेला ganga नदी के ऊपर control कर पाये थे, और control over गुजरात which its reach seaport, जो गुजरात के seaports हैं, बंदरगाहें and manufacturers was important for overseas trades, जो दूसरे समुन्दरों के पार वेपार करने के लिए important थे, मालवा और राजस्थान were the essential links between the ganga valley and the gujarat, तो मालवा और थे, लिंक थे बीच में, गंगा वेली के और गुजरात के बीच में, जो घाटी होती है, गंगा वेली, इस डिफाइन दा जियोगरिफिकल लिमिट्स of empire in the North India, ये डिफाइन करता है, नोर्थ इंडिया में जियोगरिफिकल लिमिट्स क्या थी, in South India, चोला's were able to bring Krishna, Godauri and Kaveri डेल्टा संडर दी कंट्रोल, तो साउथ में चोला अपने अंदर, Godauri, Kaveri और कृष्णा नादी के एरिये को अपने अंदर कर लिया था, चोला ने, इस वाज़ा बेशिस ऑफ देर सूपर मेसी इंदी साउथ इंडिया, तो इसलिए वे सूपर मेसी थी उनकी साउथ इंड इंडिया, बहुत सारे स्टेट्स हैं, अराउज हुए, उदे हुए, नोर्थ इंडिया में डेकन बिट्विन 750 AD to 1000 AD, साथे 700 से 1000 AD के बीच में यहां पर उज़ा हुए, इस वर दी पाला एंपायर, पाल एंपायर थे, विच डॉमिनेटेड इंस्टर इंडिया, जो इस्टर इंडिया में थे, पाला, पाला, एंदा जो बिहार बगाराय का एरिया है, पाला वहां पे थे, एंदा अपर गेंजटिक वैली तिल दा मिडल ओफ 10th century, दस्वी century तक थे, जो मिडर का एरिया है, गंगा का गाटी, 10 century, दा रस्टुकुटा एंपायर विच डॉमिनेटेड द और नीचे रस्टुकुटा, इच अफ दीज एंपायर साल दो देफोर अमंग देंसल्फ प्रोएड इस्टेबल कंडिशन ओफ लाइफ ओवर लार्ज एरिया, तो यहां पे स्टेबल लाइफ थी, एक्सेंडेड, लार्ज एरे, एक्सेंडेड एक्सेंडेड अग्रिकल्च empire of the time, यह more powerful था, but also acted as a bridge between the north and south India in economic as well as in cultural matter, economy and cultural matter में भी dominant किया, आगे चलते हैं, तो the struggle for dominant in north India, north India में क्या struggle चल रहा था, the period following the death of the harsha was a period of political confusion, हरसा की death होने के बाद, political confusion थी, राजने थी, confusion थी, for some time, later दिते है, the ruler of Kashmir brought the Punjab under his control, तो कस्मीर का जो राजा था, ललित्या दित्त है, उसने कंट्रोल किया, and even controlled कन्योज, कन्योज को भी, which since days of harsha was considered the symbol of sovereignty in the north India, तो पहले क्या सोचते थे कि हरसा के टाइम पे, जिसने कन्योज कबजे में कर लिया, उसके सारे कबजे में है, a position which Delhi was acquired later, तो position क्या दिल्ली किसने ब परी घाटी का एरिया उसका है, its rich resources and trade and agriculture, ललित्या दित्या इवन invaded बंगाल और गोर, तो बंगाल का एरिया है, या गोर का एरिया, and kill its reigning king, जो वहाँ पर राजिकार रहे थे उसको, ललित्या दित्या ने जो कस्मीर कर राजा थे, but his power went with the rise of पालाज and गुजरा परतिहारा, तो वहें खतम हो गई, उसकी power जब पाल उबर गे वहाँ पे बंगाल की साइड में, और गुजर और परतिहारा जहाँ पे गुजरात के एरिया में, the पालाज and परतिहारा, जो पाल और परतिहारा classed with each other for the control of the area extending from Banaras to South Bihar, तो Banaras से South Bihar के बीच में लड़ते रहे थे, which again had rich resources and well developed imperial condition, tradition, जो वहाँ पे राजसाही tradition थी परंपरा थी, तो परतिहारा also classed with the Rashtrakutas of the Deccan, तो परतिहारा राश्टरकुटा के साथ भी दक्सिन में लड़ते थे, the पाला empire was founded by Gopala, तो पाल empire था किस के दोरा find कियागा, Gopala के दोरा, probably in 750 AD, तो आप question बन सकता है, Gopala के दोरा 750 AD में पाल जो empire था, when he was elected king by the notable man of the area to the anarchy prevailing तो तो तब वहाँ पे अराजकता फैली भी थी, Gopala was not born in high, or much less role family, but high, his father probably being a soldier, उसके पिताजी एक soldier थे, he unified Bengal under his control, even brought Magda, जो Magda बोलते थे बिहार, under his control, लेके आए, Gopala was succeeded in 770 AD by his son, Gopala उसके सन के दोरा, succeed किया गया, और जिसका नाम था, धरमपाल, Gopala का बेटे का नाम था, धरमपाल, who ruled AD 810, 810 तक उसमें राज किया, his reign was mark by a tripatrate struggle, तो उसकी जो सासनकाल था, कि इसके दोरा मार किया जाता है, वहाँ पे tripatrate struggle था, तीन का struggle था, इसके बीच में, पाल, परतिहारा रूर, एड़ advance upon a God, बंगाल को बोलते थे, God area, तो यह बोल रहे हैं कि जो परतिहारा रूर, advance, मतलब आगे बढ़ गए कहां पे, God, बंगाल, but before a decision could be taken, he was defeated by राष्टकुटा रूर, तो बढ़ तो गए थे, वो बंगाल में, God area पे, बढ़ वहाँ पे उनको परतिहारा को हरा दिया, राष राष्टान की रगिस्थान में वो जाके अपना सर्न ले लिए हो, रुफार से, धुर्वा देन रिटरन टो डेकन, धुर्वा वापिस डेकन में आ गया, एंडिस लेफ्ट दा फिल्ट फ्री फ्रूं द्रंपाल, तो द्रंपाल का area free हो गया, वो उक्कुपाइड कनोज और एंड ग्रांड डर्बार अटेंड दी वेसल रूलर्स प्रोम इंजाब, तो वहां से गुलाम जो वेसल थे उसके गुलाम थे वहां से राज किया पंजाब से भी एंश्ट राजस्थानी टीशी, वी आज तो दी फॉर्टेस लिमित अफ इंडिया इंडिया इन दी नोर्थ तो यहां के एरियों ने सुजेर उनिटी उसकी परभूचमता असेफ्ट कर ली थी ध्रमपाल की, त्रिमपल करियर अफ दी ध्रमपाला जो मतलब विजेता का करियर था उसका द्रमपाला में बी प्लेस्ट बिट्विन AD 790 तो 800, द्रमपाला कुड नोट हावेवर नी नौर्थ इंडिया में ता परतिहरा पावर रिवाइवड अंडर नागभटा टू तो परतिहरा भी वापस आगे नागभटा टू के टाइम पे और रंपाला फैल बैक द्रमपाला वापस गिर गया बट वाज दिफेट नियर मोंगेर मोंगेर जो भीहार में जंगा है बिहार अन्ड इस्टन यूपी रिमेंड जो इस्टन यूपी है रिमेंड अब बॉन ओफ कंटेंशन तो ये बॉन ओफ कंटेंशन रहा म मोंगेर और इस्टन यूपी और पाला पतिहरा के बीच में However, Bihar in addition to the Bengal remained under the control of the Pala for most of the time Bihar भी Pala के अंडर रहा था बहुत ज़्याद था ताइ Failure in the North compelled the Pala rulers to turn their energies in other direction तो North में फैल होगे तो उन्होंने अपना South में अपना Punjab जमाना चाहा Devpala then son of Dhrampala, जो Dhrampal के बेटे थे देवपाल who succeeded the throne in 810 and ruled over 40 years चार चालिस साल तक राज किया extended his control of the प्रयाग्या जो तिस फुर जो असाम तक पहुँच गे और पार्ट सो फोर इशा ओडिशा में भी आ गए Probably a part of the modern Nepal was also brought under Pala सुजोनटी तो नेपाल तक पहुँच गे थे पाल है जो 10-400 years from the middle of the 8th century to the 9th century जो 8th century के बीच से 9th century के बीच तक पाला रूरर्स डोमिनेटेट इस्टन इंडिया तो इन्होंने इस्टन इंडिया को डोमिनेटेट किया for some time their control extended to the वारनाशी वारनाशी तक भी आगे थे देर पावर इज़ेस्टिड वाई ने अरब मर्चेंट तो उनकी पावर अरब मर्चेंट ने बताई इसका नाम सा सुलेमान who visited इंडिया in the middle of 9th century and wrote an account of it उसने उसकी वरतांत लिखा उस घटनागा उसने पाला किंग्डम रूमा उसने पाला किंग्डम क्या बोला है और सुलेमान ने रूमा और धर्मा तो धर्मा बोल दोया तो धर्मा और धर्म पाला and says that पाला रूलर वाज अट वार with his neighbors तो पाला रूलर थे किसके रास्टगुटा के साथ लड़ाई में थे and परतिहारा तो ये परतिहार के साथ लड़ाई में थे और परतिहारा और रास्टगुटा बट इस ट्रूप्स वर नूमरस देन इस अड़र्सरी उनके साथ बहुत सारे सैनिक थे एज कंपेर्ड तो धी एड़र्सरी जो इनके विरेदा वाशी थे रास्टगुटा और परतिहारा लग्वक्ट पचास अजार आथी रहते थे और यह पंदरा हजार के आदमी कप्डे दोते थे इवन इस इन फिगर में भी एग्जार यह बोल रहे हैं कि वही फिगर यह जो बता रहे डाटा बड़ा चड़ा अगर बोला जस्ता हुटा आप एजिए पाला एडे लार्ज मि सब्सक्राइब करते थे बाट वी डूंट नो वैदर दे हैड़े लार्ज स्टेंडिंग आर्मी उनकी खड़ी चलने वाली आर्मी थी या वैदर देर फोर्सिस कंसेशन लार्जिंग फ्यूडल लिवाइस फ्यूडल लिवाइस मतलब है कि जो महंत कर लेके इखटा करते थ वो थे या उनकी स्टेंडिंग आर्मी थी इन्फोर्मेशन अबाउट दिपाला इस अल्सो प्रोइड़ेट ट्वाइड टूस बाइटी टीबतियन क्रोनिकल तीबत की जो क्रोनिकल के द्वारा भी जो उसका टाइम का जो पीरेट स्का उसका निवस पर परता उससे पता च रिलीजन तो पाल के ताइम पर बुद्धिस फैला लर्निंग होई या रिलिजन फैला नालंदा युनिवस्टी विच हैड बीन फेमस फोर ओल इस्टें वर्ल्ड तो नालंदा युनिवस्टी जो फेमस थी वाज रिवाफ भाई ध्रमपाल ध्रमपाल ने रिवाउट किया बाद 2 थी फेम में विविक्रम सेला उनिवर्स्टी इट वाज लोकेटेट एट टॉप फेहिल एंद बैंक्स ओफ दी गंगा इन मगदा मगद एरिया में अमिर्स बिट प्लिजेंट स्राउंडिंग्स बहुत कुस्नुमा माहूल था महां पे दा पालाज बिल्ट मैनी विहार पाल ने बहुत सारे भीहार बनाए विचे लार्ज नबर बुद्धिस्ट मॉंग लिव जहां पे बुद्धिस्ट मॉंक रहते थे दा पाला रोलर है आल्सो हैड क्लोज कल्चरल रिलस्ट विट तीबद के साथ क्लोज कल्चरल लिनेंशन शिप थे the noted buddhist scholars santa santa raksita and dipankra called atisha santa raksita or dipankra called atisha were invited to tibbet and they introduced a new form of the buddhism there as a result many tibetan buddhist flock to the flock to universities of nalanda vikram shila for study although the palas were supporter of buddhism they also extended to their patronage to savism savism ko bhi siv ki bhakti ko bhi apna hai they gave grants to a large number of brahmans from north india who flocked to bengal the settlements help in the extension of the cultivation in area the transformation of many pastoralists food gatherers who settled down to cultivation the growing prosperity of the bengal helped in extending trade and cultural context with countries of south asia the trade with south east asia was very profitable and graded the prosperity of the pala empire and led to incursion of gold and silver from these countries into bangal the powerful salendra dynasty salendra dynasty which was buddhist in faith which ruled over malaya java sumatra and neighboring iceland which sent many embassies to the pala court and sought permission to build a monastery at nalanda also requested the pala rebel dev pala to endow five villages for its upkeep the request was granted and bear testimony to close the relation between the empire the request was granted and bear testimony to close the relation between the empire in the karnoos area also called gujar parthihara most scholars believe that they originated from the gujarat who were pastoralists and fighters like the jats the parthihara establishes a series of principalities in central and eastern raja stahn में उन्होंने अपनी प्रिंसिपलेटी जंगे बना रखे थी दे class with the rastakuta rastakuta शाथ for control of the mall wine gujarat के लड़ते रहते थे later for karnoos which implied control of upper ganga valley का मतलब अपर गंगा वेली का control लेना चाहते थे यह और राश्टकुटा पर तिहारा अपराज who first had their capital at binhamal तो यहां पर भीनमल में की जिंगे थी और गेन प्रोमिनेंस अंडर नागबटावन नागबटावन के time पर यह बहुत प्रोमिनेंस होगे मुख्य होगे who offered stout resistance to the arab rulers जिनोंने बिल्कुल कड़ा resistance क्या Arab rulers of Sindh who were trying to encourage on राजस्तान गुजरात और पंजाब जो राजस्तान गुजरात और पंजाब में आचाता है अरब मेड़ा जटका लगा towards गुजरात and but more decisively defeat by the चालुक के रिवर्स of the गुजरात in 730 AD तो अरब बहुत आए यहां पर बट चालुक के उसके बाद भी थोड़े थोड़े आदे रहे अरब यहां पर अफ़र्स of the early पर्तिहारा's rules to be extended their control over the Upper Ganga Valley and Malwa were defeated by the राष्टकूटा rulers धुरूर तो हमने पहले भी पढ़ा था है कि राष्टकूटा के जो रूलर से दुरू थे उन्होंने इसको हरा दिया था पर्तिहारा को और गोपाल थ्री जो गोपाल थ्री थे वहां के इन 790 and again 806 7 में राष्टकूटा डिफीट पर तिहारा है और देन विड्रू वहां से निकल गए तो दी डेकन डेकन निकल गए तो पालाज के लिए फिल्ड फ्री चोड़ गे वह और परहपस दा में इंट्रेस्ट ऑफ दी राष्टकूटाज वास दी डॉमिन ऑप मालवायन गुज्राद आपको थोड़ा सा मालव बलर्ड दीख रहा हुआ बट डॉंट वरी आम तैलिंग यू इच और विद पेसेंस आप सुनते जाएए आपको पक्का हो जाएगा तो यह बोल रहें कि रियल फाउंडर परतिहारा एंपायर के कौन से थे राजा भोज थे वाज भोजा वी डूनोट मच अबाउट दी अर्ली लाइफ भोजा हम भोजा की लाइफ के बारे में जा जाने जानते वैन ही सेंचरी मैं देखता हूँ अगर इसका दूसरा अच्छा सा प्रिंट होगा तो इसका यही प्रिंट है तो डोंट वरी मैं बताता हूं आपको आप देख सुनते चाहिए और विच रिमेंड दा कैपिटल ऑपरतिहरा एंपायर फोर दी आलमासे सेंचरी बोजा ट्राइट ट परिंट होर्स दी सेंटर्ल इंडिया सेंटर्ल इंडिया तरफ चले और डेकन यंगुज्रात में दिस लेड़ टू रिवाइबल ऑफ दी स्ट्रोल विट इस ट्रगल विडिघयल इस तबबार सट्र्गुटा होगा इन्रे सेंगुनेरी बेटल मलंट सेंगुनेरी हो था वाज अबल तो रिटेन कंट्रोल और कंसिडरेबल पार्ट्स ओप मालवा तो मालवा के पार्ट भी कब्जा कर लिये सम पार्ट्स ओप गुजरात के भी बटी कुड प्रोग्रेस्ट नो फर्द इंडेकन में नहीं जा पाए वहां पे रास्ट कुटा थे हैंस इस तर्ट एंशन टुदी नूर्थ कंट यह अपने अकोडिंग्ट टुदी एन इंक्रिप्छ न modest अपने लेक के अॉपार्डिंगे एक्टिंटी एक्ट फोडिं साइड भी रिवर से थो वेस्टन साइड मीश्ट साइट में ती रिवर्ट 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 के अरभ टल और ट्रेवलर्र जो अरब ट्रेवलर्स धेल इन इडिया तो पर्तिहारा रूलर्स मौट कि पंपर फ्रहा फ़्स वारी सेनती वह के इंपोर्टन जो इंपोर्ट होता था आयात हुता था और्ग में पैज में लॉठ से गोड़े फ़ुरें नवह तो देवपाल गुजर गए तो यह वहां पर पहुंच गए तो जो लेजेंड है परहप्स दाइडवेंच और अर्ली पार्ट ऑफ दी लाइफ इस ग्रेज्वल कंट्रीक्वेंस ओफ इस लोस्ट एंपार तो उन्होंने देरे देरे जीत रिया इस फाइनल जो रिकवरी थी कन इमेजिनेशन ओफ इस कंटेंपरिरी जो इसके साथ वाले से सोचते थे कि यह कन्योज को नहीं कंट्रोल करेगा उन्होंने कन्योज को कंट्रोल गया भोजा वाजे डिवोटी ओफ विष्णू के डिवोटी थे भगत थे अड़ोप्टिड दा टाइटल ओफ आदिवरा वि यह अलग थे मिहर भोज भोजा प्रवबली डाइड इन 855 वाज सक्षीड़ वाज इसके बाद उसके सनाई महिंदर पाल महिंदर पाला वन महिंदर पाला हूरूल तिल 90808-909 मैंटेन दा एमपायर और पोजा भोजा का एमपायर और मैंटेन किया एक्टेंड इट ओवर प्रवगदा तक फैला दिया और नौर्थ मंगाल तक इस इंस्क्रिप्शन है विन फाउड इन काठियावार तो इसके लिखे वे जो लेख हैं काठियावार में पाते हैं इस्ट पंजाब और अवद महिंदर पाला फाउट ए बैटल विद दिकिंग ऑफ कस्मीर और बट है तो जो हार गेज के बेटे जो महिंदर पाल हैं कश्मीर के राजा से और कुछ अपना एरिया देना पड़ा जो भोज की द्वारत जीते गए थे परतिहरा दस डोमिनेटे नौर्थ इंडिया परतिहरा नोमिनेट किया नौर्थ इंडिया में ओवर हंडर्ड यर्स सो साल तक फ्रॉम दी अर्ली नाइन तो दी मिड ओफ 10 सेंचरी अलमसुदी ए नेटिव बगदाद हुव विजिटेड गुजरात इन 9, 15, 16 टेस्टिफाइज तो दी ग्रेट पावर और प्रेस्टिज अफ दी परतिहरा रोलर्थ दी वस्टनेस अफ दी इंपायर है यह काल्स दा गुजर परतिहरा किंडम अल-जुजर एक करप्ट फोर्म उप दी गुजरा तो अल-जुफजर बोला उनने दा किंड बोरा प्रोबेबली यह भी बोला उनने तो इसको गिंड बोरा भी बोला उनने नाम गलत पुकारा हुआ दिवर आगा ताइटल यूज भाजा अल्दो भोजा है डाइड डाइड टाइम भोजा मर चुके थे अलमसूदी जो थे यह बाहर से आये थे एक लाकर से जार गाओं आते थे इतना लंबा था अलमसूदी ने ये बात बोली है परतिहारा आज क्या जो आधिवर्रा राजा भोज दा कंग आर्मी हैड फॉर डिविजिसंस किंग की आर्मी में कही डिविजिसं थे फॉर डिविजिसं Schmidt इज कंसिस्टिंग उफ 7,700,000 तो 9,00,000 जो 7,00,000 आद्मी थे विद्धी आर्मी अफ थी नोर्थ फैट अगेंस दिरूरण पॉलत अगेंस दिर एम विद देम तो इन्हों ने जो मुसलिम एन मुलतान के रूरलण से अपने आपको इन राइन कर रखा ता अज़ी आर्मी ऑप 2000 elephants trained for war but the best cavalry any king in country तो गुजर परतिहारागी अच्छी cavalry थी तो परतिहाराज वर pattern of the learning and literature literature को भी नोंने संद्रक्षन किया ग्रीट संसकर्थ poet and dramatist राज़ा सेकर जो राज़ा सेकर थे परतिहाराज सेकर जो राज़ा सेकर जो राज़ा सेकर थे लिटरेचर लिखते थे परतिहाराज सेकर अच्छी में बहुत सारे स्कॉलर्स थे अबसी में गए खलीपा के जो बगदाद ये खलीपा के अबसी थी इस स्कॉलर्स इंडियन साइन स्पेसली मैथेमेटिक्स अलज़ेबरा and meditation to the Arab world we don't know the names of the Indian kings who sent these embassies हम उनके नाम नहीं जानते हैं जुन्होंने इस embassy भेज़े थे राज़दूद भेज़े थे वहाँ पर अरब में परतिहारा वर्लवाइन लॉन फूर खोस्टिलिटी टू दी अरब रूर्लर्स ऑफ शिंद तो बोलते हैं कि सिंद के आदि में से थे बनती नहीं थी परतिहा किंग थे इंद्र थी तो राष्ट्रकुठवा ने अचेक कर दिया हैं यहां पे दाविकेंड परतिहार एंपार एंड गुजरात प्रोबिली पास इंट्यू दी हैं तो नोशो पंद्रा में इंद्र नहीं है कब जा लिया है अलमसुधी क्या कहते हैं धे अट परतिहार एं तो आपको पता कि यहां बंदरगा से गुजरात से वहां पर वैपार होता था वो चला गया उनका राष्ट का इंदर थ्री ने उसको कब जा लिया तो यह बोल रहे हैं कि वाज अनदर ब्लोटूथ परतिहरा परतिहरा की नुक्षान था अनदर राष्ट कुटा रूल कृष् तो परतिहरा आमपार कतम हो गया उसके बाद इंदर टू इंदर थ्री और कृष्ट्णा थ्री महां के थे मैप जरूर देख लिए आपको याद रहेगा याद करने में इजी रहेगा साही यहां पर थे मुलतान यहां पर था यह इंडस रिवर थी यह मनसूरा जंगे थी न नारायनपूर कस्मे स्रीनगर काबूल यह गजनी तो यहां याद रखेंगे पाला और सेना यह बंगाल एरियम है एक काला चूरीज बोलते थे धार है अचलापूर परमार्स यहां पर थे रस्ट्रकुटा नीचे थे मान खेत में तो यहां आपको मोटा मोटा याद रहेग चोला और नीचे थे तमिलाडू में रस्ट्रकुटा के बारे में पढ़ते हैं वाइल दा पालाज और पर्तिहाराज वर रूलिंग ओर नोर्थ इंडिया पाल और पर्तिहार नोर्थ में थे देकिन में कुन थे रस्ट्रकुटा थे विच प्रोडूश ए लोंग ट्लाइन वारियर एंड अड्मिस्टेटर शोरी दा किंग्डम वाज फांड वाइ दंती तुर्गा रस्ट्रकुटा का दंती दुर्का दवराज इस्टैबलिश के गे थे वू सैट अप हिस कैपिटल एट दी मन्या खेत माल खेत में राजदानी थी नियर मोर्डन सोलापूर याज सोलापूर ज के पास दराश्टकुटा सुन डोमिते दि इंटार अर्य अफ दिन नोर्थन महारास्टर में राश्टकुटा दे अलसों गेज विद दी पर्थी हराज थी ओर लोड़ शीप दी गुजराज गुजराज पी लड़ते थे पर्थी हराज के साथ एंड मालवा व फोड इस्टन जो चालुक तो एस्टन जो चालुक के थे वैंगी के जो आंदरपर देश में थे उनके साथ भी लड़ते रहें एन इन शाउथ अगेंस दी पलवा व कांची पलवा जो कांची एरिया के जो तमिलाड में आज है पलवा वहां पे उससे लड़ते रहें मोग वर्षा आफ्टर ए सक्सेस्पुल एक्स्पेडिशन अगेंस्ट नागभट्टा ओफ कन्नोज दा एनेक्सेशन ओफ मालवा गोविंदा थ्री टर्न टू दी साउथ वापिस आगए हो जो नागभट्टा से लड़ाई कर गए तो इससे पलवा खतम हो गए थे यह पाल से लगए पलवाज साउथ के हैं और जो यह केरला के भी थे पांड्या भी थे और चोला किंग के साथ भी लड़ाई होती रहती थे तो अपने इंट्रेस्ट के लिए लेके वह लिकुल नेगलिजेंट थे वर कैप्चर और ब्रोट ओवर दी प्रिजन टू हलालपूर यह हलालपूर ले गए उनको जेल करके टू स्टेटूस अफ दी लोड लंका वर खेरिड माने खेत एन इंस्टाल लाइक पिलर ओफ दी विक्टरी फॉम दी सिवा टेंप मतलब इन्होंने राष्ट्र कूटाज ने स्रीलंका की तरफ भी कूच कर दिया और उनको भी हरा के आगए जो किंग था स्रीलंका का और उसके मिनिस्टर थे उनका कम इंट्रेस्ट था उनको पकड़ लिया गया और यहां पे ले गए हलाल पूर जंगे पे ले के आगे उनके वहाँ से मंदिरों से पिलर ले के आए माने खेत में वहाँ पे इंस्टाल कर दिया शीव टेंपल में अमोग वर्षा ने बुकी बिली किया कर्नेडा लेंगवेज में वाज ग्रीट रूरर और राष्टकुटा के अंदर बहुत सारे वह थे राज्ये थे वह थे बिली कंटेन दा बिली कुटने अफर रिस दाइडा के बाद उसका बेटा पोता आया इंदरत्री रेस्टब्रेस्ट था एंपायर और अफर देफीट महिपाला महिपाला को हरागे था सेक कनोज गो कब जालिया 915 में इंद्रा थ्रिवास दी मोस्ट फावर्फुर रूरर रूरर फिस टाइब सोरी अकोर्डिंग टु दी अलमसूदी अलमसूदी वुजिटिड इंडिया मतलब कोई अरब का बंदा था इसलिए हमें इस्टी का पता चला है तो बलारय या वललब राजा ग्रेटेस किंग थे उपजेस लार्श आर्मी इननुमरेबल इलिफेट बहुत सारे आती थे इनके पास करिष्णा थे 934-963 वास दी लास्ट इन दी लाइन ऑफ दी ब्रिलेंट रूरर्ज तो करिश्चना थ्रीथ के लास्ट थे इसमें ब्रिलेंट रूर्ट में तो मालूआ के जो परमार थे या वैंकी थे चालुक की वैंकी के जो आध्र पर्धरै से वहाँ के उनसे स्टॉकल रहता था यह अल्सो लॉंच ख्रिशना थी ने कैंपें अगेंस दी चोला रूर आफ तंजोर चोला जो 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 ऑगिते वहाँ भी वहाँ भी वैड सप्लंटिड मदब दबा दिया उनको लूट लिया धी पलवाज ओप कांची उनको भी लूटा उन्होंने ख्रिशना थी ने ड आफ्टर हिस देट उसकी मौत के बाद आल इस अपोनेंट्स उनाइट अगेंस दी सक्सेसर तो जो अपोनेंट्स थे वह इखटे हो गए राष्टकुटा कैपिटल मालखेत वाज सेक्ट अन बंट इन नाइन सेवंटे टू दिस मार्ग दैंड ऑफ ती राष्टकुटा एं देकन वाज लास्टिर फोर अलमॉस्ट दोसु साल रहा तिल दा एंड अफ दी 10th सेंचुरी राष्टकुटा रूलर्स वर तोल्रेंट इन देर रिलिजिस व्यूस और जैनिजम अल्सो जैनिजम बिया इस पे सेविजम वैसनिजम बिया दा फेमस रोगकर टेंपल उप जैन तो अमोग वर से क्या बताएगे हैं जैन थे बठी आल्सो पेटरनाइज अधर फेट्स रस्टकुटा अलाउड मुस्लिम ट्रेडर्स तु शैरल यहां पर मुस्लिम ट्रेडर भी रहते राष्टकुटा में परमेट इसलाम तो प्रिच इसलाम को फैलाने दिया इन दे मस्जिद में खुश्टिव टो तूंस इंड रस्टकुटा अंपार दा तोलर्ट पोलिशी एप्ट प्रमोट फोरें टेडर इसलाम ट्यू टविच एट प्राइज रस्टकुटा बाड़ जे फोरें च्रई भी वा रस्टकुटा ऑर गाड़ जी वा अदेर फोरेंड प्र यह आई थी प्राकृत और अब्रंच, दा ग्रेट अब्रंच पोएट स्वावय वंभू एंड इस राष्टकुटा कोट तो अभी एक क्विश्चिन आ सकता है, स्वावय वंभू कॉन कहा थे, राष्टकुटा के कोट में रहते थे अब इनका political ideas and organization पढ़ लेते हैं, the system of administration in these empires was based on the ideas and practice of gupta empire, गुपता empire जैसा इनका administration था, जो हर्षा, king, kingdom in the north and the Chaluk and Deccan, तो north में हर्षा को follow करते थे, चालuk के and Deccan में, as before the monarch was the center of all affairs, तो यहाँ पर बलर्ड होगा, थोड़ा साब manage कीजिए, आपको मैं अच्छे से बोल के बता administration, as well as commander in chief, to commander in chief था, मोनार्ग राजा होता था, armed forces का, he sat in magnificent दर्बार, बहुत बड़े दर्बार में बैठता था, राजा, राजा ही मेन होता था है, squadron of infantry, infantry के पैदल चलने वाले सैनिक भी थे, cavalry भी थी, goods war भी थे, workstation in the courtyard, captured war elephant भी थे and horses were braided before him, horses भी प्रेड करते थे, उसके स and going of vessel chiefs and fugitory ambassador and other high official who regulated on the king, तो king के साथ ये chamberlain भी बैठते थे और ये manage करते थे सारे काम को, the king also dispensed justice, justice भी देता था, the court was only a center of political affairs and justice, court के center था, political affairs का, justice का नहाएगा, but cultural life as well, dancing girls and skilled musicians attended the court, women of the king household also attended the दर्बार इदर्बार इं फर्स योगिजन, तो वहाँ की ओरते भी इसको दर्बार को जोइन करती थी, festive occasion पे, in the Rastakuta empire according to the Arab writers, जो Arab writers है, women did not veil their faces, यहाँ पे ladies क्या है, गुंगट नहीं करती थी, Rastakutas में, आपको याद रखना है, the king position was generally hereditary, मतलब एक राजा का बेटा ही राजा बनता था, things of the time emphasis absolute loyalty and obedience to the king because of the insecurity of the time, तो तो सब उसके obedience में रहते थे, क्योंकि वहाँ पे uncertainty, the insecurity of the time थी, ताकि हम राजा की नीचे रहेंगे, तो राजा हमें बचा लेगा, wars were frequent between kings and between the kings and their vessels, उनके गुलाम थे, उनके बीच में, होती रती रही है, while kings strove to maintain love, क्यों क्या करता था, maintain love करता था, लाग को maintain करता था, and order within their kingdoms and their arms rarely extended far enough, तो बहुत मुश्किल से क्या है, उनके जो अथियार निकलते थे, vessel rulers and autonomous chiefs often limited the area of the direct administration of the king, गुलाम क्या थे, गुलाम रूलर थे, autonomous chiefs थे, उसके इंडर ही रहते, डारेक्टर कंट्रोल में, although the kings adopted high sounding titles such महारादी जाराज, या परम भश्ता र रादा जी राज गनाम से बलादा था, राष्टकुटा में, and claim to be चक्रवर्ती, चक्रवर्ती बोलते थे, supreme of all rulers, a contemporary writer, मेदा थी, मेदा थी, तो मेदा थी ने क्या लिखा, thinks that it was the right of an individual to bear arms, अथियार रखना, in order to defend himself, अथियार रख सकते थे, तब मेदा थी के इनुसार, against the thieves and assass procession, अत्तारों से बचने के लिए, लाथियार रख सकते हैं आदमी, he also thinks that it was right to oppose an unjust king, तो ये बोल रहे थे कि कोई अगर unjust हो रहा है, बिना, अन्याय हो रहा है, तो उसकी इकलाब ऊट सकते थे, आदमी, extreme of royal rights and privileges, but put forward in purana, not accepted by all thinkers, ये बात पुराना में लिकी हुए है, but सब thinkers ने अपनी की, the rulers, the rules about succession were not legally fixed, rigidity fixed, मतलब fix नहीं थे, the eldest son often succeeded, but there are many instances, बहुँ सारे instances भी हुए है, eldest son had to fight younger brothers, अपने चोटे भाईयों से लड़ना पड़ा, कुर्सी पे आने के लिए, चेर पे आने के लिए, and sometimes lost them, thus the rastakuta ruler धूरवा and going the fall, जो rastakuta ruler थे धूरव and going the fall, to depose their elder brother, उन्होंने अपने बड़े भाई को निगाल दिया था, sometimes ruler designated the eldest son or another favorite son as their yurajan successor, कई बार successor को भी बना दिया जा जा था बड़े बेटे को, task administration का काम करता था, younger son जो बड़ा बेटा था, princes were rarely appointed the government post, राजाओ को कम government post पे ले क्याते थे, we do have instances when rastakuta princes, चंद्रो बल बे, a daughter of Amokvarsha, admistant the rai chur dua था, तो एक लड़किया भी यहाँ पर Amokvarsha की बेटी ने राजा किया था, तो एक क्षिशन आ सकता है कि क्या नाम था, चंद्रो बाला बे, kings को जो का generally advice दिया जाते था, बहुत सारे ministerों के दिवारा, the minister was chosen by the king, जो चूज के जाते थे, चुने जाते थे, राजा के दिवारा, generally from the leading families, जो leading families से होते थे, उचे दर्जे की families से होते थे, थे, their position was often hereditary, उनकी position का थी, hereditary थी, वन्चा गुनत थी, thus in case of Pala kings, we hear that a Brahmana family supplied four successive chief minister to Dharampala, तो Pala के संधर में हम सुनते है कि Dharampala के लिए एक family से च्यार गई थे, जो उनको बताते थे, उनको सला देते थे, his successor, in such cases, ऐसे cases में the minister could become very powerful, minister powerful बदाते थे, थे, although we hear a number department, central government, central government, बहुँ सारे department होते थे, we don't know how, कितने होते थे, how many of them were, or how they work, from epigraphic and literary works, it appears that it is most every kingdom, there was a minister correspondence, correspondence का minister होता, जैसे आज secretary होते है, हार department होते थे, which included foreign affairs, a revenue minister, और treasurer, chief of armed forces, Sinaapathी भी होते थे, चीफ justice होते थे, और पुरोहीत भी होते थे, more than one post, post could be combined in one person, तो यह बोल रहे हैं कि, जैसे आज कई post दे दे जाती हैं, वैसे उस time पे भी होते थी, perhaps one of the ministers was considered the chief of the leading minister, on whom king learned more than others, तो ज़्यादा believe करते थे, उनसे या lean थे, ज़्यादा जुके होते थे, ज़्यादा फेवर होता था, ऐसे भी हो सकता है, all the ministers, experts, except the पुरोहीत, पुरोहीत को छोड़ कर, were expected to lead military campaigns as well as when called upon to do so, तो military campaign में भी जाना पड़ता था, जैसे आज बोल दे, किसी मालो, DC को या मेजिस्टेट को अलगल काम करने के लिए बोल हो जाए, वैसे ही था, fountain-handed, all of all power, fountain-handed मतला वही king से ही जादा पावर निकलता ही, fountain-handed मतला वही एक केंदर था, पावर का, some of officers, officers of household become very powerful, होगे थे, officers powerful, and the armed forces were very important for the maintenance, armed forces both important the maintenance के लिए, empire के लिए, we have already cited evidence from Arab developers of the Pala, Parthihara and Rastukota के had a large and well-organized infantry and cavalry, large number of war elephants भी थे, elephants were supposed to be elements of strength and were greatly prized, तो elephant का ज्यादा प्राइज हो जा था उस टाइम पे, तो ऐसे question बन सकते हैं कि उस टाइम पे elephant का ज्यादा प्राइज होता था, the largest number of elephants was maintained by the Pala king, Pala king के द्वारा बहुत सारे elephants manage किया जाते थे, large number of forces were imported both the Rastukota and Parthihara, Parthihara and Rastukota horse लेकाते थे, होड़ी लेकाते थे, अरब से and West Asia से, और land from Kuras in East Persia और Central Asia से, the Parthihara kings were, are believed to have, तो माना जाता है कि had the finest cavalry, तो Parthihara kings के पास बहुत अची cavalry थी, equation बन सकता आपका, there are no references of the war chariots, तो कोई reference नहीं है, war chariots होते थे, रत होते थे या नहीं होते थे, which had fallen out of use, जो use नहीं होते थे, some of the kings, especially Rastukotas, had a large number of force, तो Rastukota के पास बहुत सारे forts थे के लिए थे, they were garrison, garrison मतलों, वहाँ पे च्छावनी बना दिये थे, नहीं सैनी करके जाते थे, by special troops, and had their own independent commander, commander होते थे, the infantry consistent, यह combine पढ़ रहे है, Rastukotas का, Palas का, और Partiharas का, the infantry consistent of regular and irregular troops होते थे, temporary or permanent होते थे, and the infantry consistent of regular and irregular troops, of levice, जो कर लगाते थे, provided the vessel chiefs, जो गुलाम chief, मुख कर लगाते थे, उन से उनका गुजारा होते थे, regular troops were often hereditary, sometimes drawn from the different religions, regions all over India, तो hereditary होते थे, उन पर्मानेट वाले होते थे, thus the Pala infantry consistent of soldier of Malwa, Khasa, Assam, बोलते थे, लता गुजराचे भी थे, करनाट का, the Pala king perhaps, the Rastakuta had their own navy, Rastakuta की own navy थे, and we do not know how much about their strength and organization, उनकी strength और organization के बारे में ज्यादा नहीं पता, the empire consists of area administration directly, और area ruled over by the vessel chief, जो गुलाम chief होते थे, उनके दोबराबी रूल के जाता था, later were autonomous as far as their internal affairs, तो उसके बाद क्या, जो पाल थे, ये autonomous थे अपने आप में, और internal affairs में one concern, had a general obligation of loyalty थी, paying the fixed tribute कर देते थे, supplying the coat of troops to overload, troops भी बेजते थे, sometimes a shun of vessel chief, जो गुलाम नेता का chief था, बेटा था जो, was required to stay in attendance, to overload the guard against rebellion, rebellion को दबाने के लिए, उसका बेटा काम करता था, गुलाम का, the vessel chiefs were required to attend, the दरबार of the overload on special occasion, तो कुछ special occasion पे, वहाँ पे उसका बेटा भी रहता था, या खुद उसकी गुलाम भी रहते थे, and sometimes they were required to marry one of the, to the overload or one of his son, तो बोलने हैं कि, किसी की अमाल बेटी से, उनकी बेटी से भी साधी करनी पड़ती थी, उनको राजा को देनी पड़ती थी, तो उनके बीच में, चीप के बीच में, घूलाम के बीच में लड़ाई होती रहती, 10 राश्टरकुटा had to fight constantly against the vessel chiefs, राश्टरकुटा हमेशा लटते थे, vessel chiefs के साथ, घूलाम chief के साथ, और vessel chiefs of Venge, आंदरपरदेश के साथ, और करनाटका के साथ, परतिहारा had to fight with against the पर्मार उफ माल्वा एन चंदेल सोब बुंदेलखं बुंदेलखं के चंदेलों के साथ लडते थी ये पर्मार ओ परतिहारा तो यह माना गया था कि उपारिका क्या करेगा लेंड रिवैंन कलेक करेगा और लागम पार्मिविश्वपति थी तो दो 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 निए अपने एरिय में ये काम किया रिवैंन उकता क्या मैंटें के लागम दूरिंग दि पिरिए धेर्वाज एन इंक्रीज इन दे समालर चिफ्टें इंड चोटे चोटे राज भी मुख बिगें तो बिए इंडिक्रिमितरी फूर्फ बोथम धी शामनिवी इंड एंड़िक्ट कुछे किंग्टम दार्रेक्ट्विटी है नुडटी कि घचल तरफिटैंदीर रौष्टरी स्टप्वृट्पती स्टिक उपारीक ऐसे अपारीकक यो पर्तिहरा एंपायर शाइंड the precise role of these smaller units is not known जो छोटा रोल था इसका पता नी था क्या था small not known it seems that the main purpose was the realization of the land revenue इसका क्या में परपस था land revenue का realization करना था and some attention to the law and order apparently all the officials were paid through the grants of rent-free land apparently मुखरूप से क्या थे official को पैसा दी जाता था rent-free land दी जाती थी this tended to blur the distinction between local official and hereditary chief local official के बीच में और hereditary मुखर के बीच में differentiation करना मुस्किल हो गया था and smaller vessels जो गुलाम थे similarly the राष्टपती और governor sometimes enjoyed the status of title of vessel king तो राष्टपती या governor को भी कई बार गुलाम king कहा जाता था below this territorial division was the village उसके बीज़ीज ची क्या था the village that was the basic unit basic unit administration की जैसे आज होता था the village administration was carried on the village headman and the village accountant whose post were generally hereditary मतला बन सागुन नहीं तो जो सरपंच बन गया वही बनता था उस टाइम पे they were paid grants of rent-free land rent-free land दे जाती थे उनको the headman was often helped in duties by the village elders called grama mahajan grama mahajan के दवारा help की जाती थे शासन चलाने में and grama maha mahatra in the rastukuta kingdom particularly in karnatka we are told that there were village committee to manage local schools village committee थे tanks, temples को manage करते थे they could also ratio money or property in trust तो उनको पैसा मिलता था trust में and manage them these subcommittees work in close cooperation ये subcommittee थी उनने close cooperation में काम किया with the headman and received a percentage of revenue collection और एक percentage लिया revenue collection का simple disputes were also decided by this committee simple disputes के क्या है decided किये इन committees के तरह towns had similar committees कस्बे की क्या similar committees थी to which heads of the trade guilds were also associated जिनके guilds का उता है कुछ-कुछ गूरूप बने थे trade guilds थे जो जैसे आज कल बोलते न trade वेपारी तो similar committee बनते थी उनको करते थे law and order maintain town में क्या जादा था immediate vicinity was the responsibility of the coast पाटा या कोटवाल कोटवाल वैसे जैसे police officer और ता वो manage करता था a figure made familiar through many stories stories से पता चलता हमें an important feature of the period was in rise of the decan of hereditary revenue officer called not govern does तो not govern does बोलते हैं ये जो क्या करते थे revenue officer बोलते थे नद्गवंडाज या देशी ग्रामकुटाज they appear to have discharged the same function as देश्मुक और देश्पंद्याज later in Maharashtra में जैसे पैसिखटे काम करते हैं नद्गवंडाज या ग्रामकुटाज बोलते थे जैसे देश्मुक करते हैं this development along with the petty chiftians in north india which we have just mentioned had an important bearing on society and politics as the power of these hereditary elements grow the village committees became weaker village committee the central rural also found it difficult to assert his authority over them and to control them this is what mean what we say that government was becoming feudalist feudalized तो सामन्तवादी बन गई थी government उस ताइम पे another point to bear in the mind अलेक और पॉइंट हमने दिमाग में रखना है relationship of state or religion during the time many of the rurals of the time were devote of this shiv और विश्णु shiv और विश्णु के devotee थे followed the teachings of Buddhism and Jainism भी follow करते थे they made handsome donation to the Brahmana, Brahman को donation देते थे और था बुद्धिस टु भिहार को भी Jain temples को भी but generally they offered paternize to all faiths, हर faith को उन्होंने बढ़ावा दिया did not persecute anymore for his or her religion belief किसी को उसके धर्म के चलते किसी को परिशान नहीं किया उन्होंने Muslims were also welcomed and allowed to preach their faith muslimo को भी welcome किया गया, उनको भी बूला गया कि आप अपने धर्म को फैलाओ, by the raster kutakung normally a king was not expected to interfere with the customs, king के बारे मैं इसे नहीं माना गया कि वो परंपरा के बीच में हाथ हड़ाएगा और with the code of conduct prescribed by the law box, जो उनके कानून कहता है, called by the dhramsastra but he did not have general duty of protecting brahman, तो उसकी कोई duty नहीं थी कि brahman को protect के रहे हैं, maintaining the division of society into four states over Varana, Varana का कोई system नहीं था, the purhita was expected to guide the king in this matter, तो बोल रहे हैं कि, मतलब यह हैं, उसकी duty थी, यहाँ पर, sorry, यहाँ पर duty थी उसकी कि वरण को maintain करना, और four states को वरण करना, और पुरहिता इसकी help करते थे, इस काम में, इस matter में guide करते थे, but it should not be thought that the purhita inferred with the state affairs, state affairs में पुरहिता कोई matter नहीं था, dominated lucking, मेदा हतिती, मेदा हतिती थी, दा foremost expounder of dharma sastra in this period, जो मेदा हतिती नहीं बोला कि, भई, जो foremost सब से पहरे, जो dharma sastra के propound rate थे, उनको follow करते थे, says that a king authority was derived from both the dharma sastra including the veja and earth sastra, ved or earth sastra से वो अपनी शासन चलाने की राजा क्या थे, हो लेते थे, मेदा हतिती नहीं बोला है, his public duty, राज धर्मा, was to be based on the earth sastra, तो earth sastra पे उसकी राज का धर्म था, राज का धर्म था, राज का धर्म था, वो earth sastra पे बेस था, that is on the principle of politics, this really meant that politics and religion were in essence kept apart, politics अलग थी और religion अलग था, religion being essentially a personal duty of the king, thus the kings were dominated by the priest, king dominated किये जाते हैं, priest की दवार, पादर की दवार, by the second law expounded by them, या वो पवितर ला जो बोलते हैं उनके दवार, religion was however important for the legitimate and strengthening the position of the rulers, तो हाला कि religion का कैसे यूज के जाता था था कि यू पोजिशन रूलर की firm करता था society में, many of them rulers therefore built grand temples, उन्हेंने मंदिर बुनाए, open their capitals and gave handsome land grants to maintenance of the temple and to Brahmans, Brahmans को land grants भी दिया और उनको maintain करने के लिए पैसा भी दिया, यह अपका second chapter भी finished हो चुका है, I hope आपको समझ में आओगा और interest बन रहा होगा आपका history में, automatically आप सुनते रहोगे तो आपकी history बहुत ही अच्छी हो जाएगी, और daily मैं वीडियो रेका होगा, complete यह जो है सतीश चंद्रा की book medieval इंडिया की करूँगा, और आगे और भी book मैं continue करता रहोगा, thank you very much, अपने friend में share के जोग कर देना, bye!